नमस्कार साथियों कैसा है आप सभी उम्मीद एच्छे होंगे स्वस्तों में मस्त होंगे तो आज आपको हम अपने गाउं के नहर का नजारा दिखाएंगे और इसका काम कहा तक पहुचा है तो आप बने लिए वीडियो के अंतक आपको दिखाते हैं काफी काम तेजी से हो र तो चलिए आपको नजदीक लेकर चलते हैं और आपको दिखाते हैं पूरा नगारा देख सकते हैं कि पट्री बल्ला सब लग चुका है मिल्कुल धाचा बन चुका है केवल अब ढलाईया करना है और यह लगभग पता नहीं क्यों लगभग तीन दिनों से यह काम रुका रात को सरीय और अब कटा रहा था और हमको लग रहा कि एक जून को तो लगभग यह बंद ही था दो जून को काम हुआ होगा और आज तीन जून है आप देख सकते हैं किस तरह से यह कार हुआ है क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत इस समय यह है कि अब धान डालने का रोपनी का समय आ रहा है धीरे और नहर का जो भी पूल है वह भी बना नहीं है यहीं नहीं इस नहर पर लगभग कई जगा पूल का निर्माड हो रहा जिसके वज़से नहर में पाने लगभग बहुत महीन से कठा हुआ है नहीं आ रहा है तो काम काफी तेजी से भी चल ला है तो आप यह देख सकते हैं जो नहर की सफाय थी नहर की सफाय पूरी तरह से हो चुकी है केवल किसानों के इंतिजार है शिर्फ पूल के बनने का और जब यह पूल बनके तयार हो गया तो नहर में पानी हैं ऍ Bom ini आपको डिखा रहें यह पीष का विर्माड हो रहा है है पाल पूरी तरह से बन रहा है तो जो यह पूल बन रहा है इस पूल से हमारा लगाव काफी वर्सोस है क्योंकि यह वही पूल है जिस पूल पर से हम लोग लगवग नहाते थे लुक का चुपी खेलते थे तो इसमें चुपने का काम भी होता था तो इससे काफी लगाव थमलों का और यह तूच चुका है और देख सकते हैं काफी मजबूति है जो भी सरीय इसमें लगाया गया काफी मजबूति लगाया गया और देख सकते हैं कितने अंदर तक इसकी ठा अच्छा लगा होगा और इससे इन फार्मेशन के लिए आप हमारे जो पेच को फालो कर सकते हैं और यूटुब में तो यूटुब को सस्क्राइब कर सकते हैं तो मिलें नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय बारत खुश रहिए मस्त रहिए